नमस्कार दोस्तों, मेरे palm reading चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आइए आज 32 वर्ष की महिला के पाम का एनालिसिस करेंगे, इनके सवालों का जवाब करेंगे। तो सर्वप्रथम इनके सवालों को सुनेंगे, फिर एक एक करके इनके सवालों का उत्तर करेंगे। उससे पहले अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि लेटेस्ट नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं। इनका क्वेश्चन इस प्रकार है, वर्तमान समय में ये सरकारी नौकरी के लिए प्रयासरत हैं और ये बहुत दिनों से प्रयासरत है और आगे के विषय में जानना चाहती हैं, पारिवारिक संबंध में चीज़ें कैसी रहेंगी उस विषय पर इनको जानकारी चाहिए और हथेली पर क्या अच्छे खराब अवस्था है उस विषय पर इनको जानकारी चाहिए। तो निश्चिंत रहिए, आपके सारे ही क्वेश्चंस को कवर किया जाएगा वीडियो के माध्यम से। तो वीडियो काफी महत्वपूर्ण, देखें, सीखें, समझें। सबसे महत्वपूर्ण चीज जो मैं इस वीडियो के माध्यम से आपको बताना चाहूंगा, इस हाथ पर जो भाग्य रेखा बन रही है ना, ये तो फिर कमाल कर गई। बेहतरीन भाग्य रेखा हथेली पर मौजूद। ऐसी महिलाएं अपने घर के लिए होती बहुत ज्यादा भाग्यशाली, इनको लक्ष्मी का रूप हम मान सकते हैं। तो चीजों को स्पष्ट करते हैं, जिन भी महिलाओं के हथेली पर ऐसी अवस्था बनी होगी वो सारे अपने घर के लिए होते बहुत ज्यादा भाग्यशाली। तो बिल्कुल भी चिंता में नहीं रहना, किसी प्रकार के परेशानी में अपने जिंदगी को नहीं बिताना। अगर ऐसी अवस्था बनी हो भूल जाइए, एकदम इस बात पर ध्यान दीजिए बस कि आप बहुत भाग्यशाली हैं। तो चीजों को स्पष्ट करने के लिए मैं दूसरा पिक इनका दिखाना चाहूंगा। तो ये इनका दूसरा पिक है। अब देखो जितना क्लियर इनसे हो पाया इन्होंने मुझे भेजा और बहुत हद तक चीजें समझ में आ रही है। भाग्य रेखा को देख के ना दिल खुश हो गया हमारा। जबरदस्त भाग्य रेखा देखो, स्ट्रांग फेट लाइन, एकदम क्या अद्भुत जबरदस्त एक सी भाग्य रेखा यहां देखो, एक स्ट्रांग भाग्य रेखा यहां से चल रही है और फिर कंटिन्यू बेसिस पर जिंदगी के लास्ट तक जा रही है। तो यहां पर से भाग्य का उत्तम साथ मिलना तो तय था। यहां पर से देखो एक ब्रांचेस आपके फेट लाइन के सरकारी क्षेत्र से धन लाभ की तरफ भी जा रहे हैं, यहां से भी कुछ ब्रांचेस बढ़ रहे हैं। तो ये पहली पॉजिटिविटी थी आपकी। अगर मैं दूसरी तरफ बात करूं तो यहीं पर से बढ़ने वाली एक स्ट्रांग सूर्य रेखा, एक तो ये वाली देख लो, एक यहां से बन के चली है और यहां पर मल्टीपल प्रॉपर्टी के बड़े गजब के योग और स्ट्रांग सूर्य रेखा यहां पर से भी देखो, पैतृक संपत्ति का और कुछ और भी लाइंस हैं, सारे के मतलब को बताया जाएगा। ये पॉजिटिव अवस्थाएं मैं दिखा रहा हूं आपको। यहां पर से भी एक सूर्य रेखा का ब्रांच तो नहीं, ये बुध रेखा का ब्रांच है। यहां पर से एक सूर्य रेखा का ब्रांच जरूर है और आगे ये वाली ब्रांच जो है ना, ये इनकी भाग्य रेखा को सपोर्ट कर रही है, जो इनके लिए काफी फलदायी है। स्ट्रांग एक मरकरी लाइन, ये भी अद्भुत है। और ये कुछ प्रोग्रेस लाइन आपके हथेली पर है इस केस में, देखो यहाँ पर से तो समय समय पर पार्टिकुलरली कुछ एजेस में तरक्की को दर्शा रही हैं। तो जब भी इस पे आऊँगा तो क्लियर किया जाएगा।
स्ट्रांग प्रगति के लाइन आपके हथेली पर मौजूद। तो यहाँ पर से तरक्की ज़रूर होती है ज़िंदगी पर। कुछ यात्रा के लाइंस भी आपके हथेली पर बने हुए हैं, यहाँ पर से यात्राएँ भी दर्शाई जाती हैं। तो बेहतरीन अवस्था हथेली पर मौजूद, इस केस में इंसान तरक्की ना करेगा तो कब करेगा? मिनिमम राहु रेखा है, जो भी नॉर्मल राहु रेखा है उसके साइड इफेक्ट को बता दिया जाएगा और पार्टिकुलरली उसके एजेस को बता दिया जाएगा। तो निश्चिंत रहिए, बिल्कुल भी परेशान होने की आपको आवश्यकता नहीं है। मस्त खतरनाक अवस्था है, भाग्य रेखा से ही चीजें समझ में आ गई कि इंसान की जिंदगी पर विशेषकर तकलीफें नहीं होंगी। तो ये थी पॉजिटिव अवस्था इनके हथेली पर। बाकी प्लैनेट्स में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है और कुछ नेगेटिव अवस्थाएँ भी हैं, उसको भी मैं दिखाऊँगा, फिर इनके क्वेश्चंस पर चलूंगा। तो सबसे पहले अगर मैं बात करूं तो ये देखो इनकी माइंड रेखा और ये इनकी जीवन रेखा, दोनों में कितना ज़्यादा डिस्टेंस है। इस आधार पर व्यक्ति अपने मन के मालकिन होते हैं या मालिक होते हैं। जो भी इनके मन में आएगा वही बातें सही हैं। इन लोगों की क्या होती है ना, जल्दी किसी से दोस्ती टिकती नहीं है और ये इंडिपेंडेंट नेचर को दर्शाता है। ऐसे लोग काफ़ी इंडिपेंडेंट नेचर के होते हैं। तो यहाँ पर से मैं इनसे एक ज़रूर बात बोलूँगा, ठीक है इंडिपेंडेंट है आप, बहुत अच्छी बात है, लेकिन निर्णय जब भी लेना तो थोड़ा सोच के ले, पैनिकनेस में निर्णय ना ले ले, क्योंकि इनके पाम के हिसाब से हो सकता है कि ऐसे जने बहुत ही ऐसे निर्णय ले ले या बहुत ही असमंजस में पड़ जाएं खुद को ही लेके, खुद के सोच को ही लेके कि कंफ्यूज रहे अपने लाइफ पर। तो एक ये एक साइड इफेक्ट इस चीज़ का आता है, एक इंडिपेंडेंट नेचर तो है, दूसरा ये साइड इफेक्ट है। तो कहीं ना कहीं आपको कंट्रोल करना है और सबको लेके चलना है। तो ये थी इनके एक नेगेटिविटी जहां पर से मैंने इनको उपाय भी दे दिया। अभी दूसरी नेगेटिविटी तो एक बृहस्पति फिंगर मुझे लगा था, बट मैंने इनसे कंफर्म किया इसके कुछ साइड इफेक्ट को बता के, तो ये इनके ज़िंदगी पर नहीं आ रहा और ये थोड़ी सी ब्राउनिश या फिर रेडिश है, तो इसके कोई साइड इफेक्ट आपके ज़िंदगी पर नहीं आएंगे। तो निश्चिंत रहिए, इस पर बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। तो ये एक मेजर नेगेटिविटी थी इनके हाथ पर। बाकी कुछ राहु रेखा है, इसके भी टाइम को ज़रूर से दिखा दिया जाएगा, निश्चिंत रहिए आप। बाकी और भी चीज़ें हैं तो वो नॉर्मल नॉर्मल है, उसके लिए कोई बेहतर उपाय करने की आपको आवश्यकता भी नहीं है। तो अभी इनके क्वेश्चंस की तरफ चलेंगे ना तो फिर राहु रेखा को दिखा देंगे और साथ ही साथ आपके आगे की ज़िंदगी के विषय में भी बता देंगे। सरकारी नौकरी मिलेगी कि नहीं, देखो जैसी आपकी हथेली है ना, और यहाँ पर से सारे प्लैनेट्स में अच्छी खासी स्ट्रेंथ है और भाग्य रेखा बड़ी शानदार है और बृहस्पति तक गई है। बाकी और भी नॉर्म्स अच्छे हैं, आपके सूर्य रेखा भी बड़ी अद्भुत है और प्लैनेट्स में अच्छी कंडीशंस मौजूद है। तो इस आधार पर सरकारी नौकरी आपके ज़रूर होगी और बिल्कुल भी परेशान मत होइए। मेरे कहने के अनुसार दो साल और आप तैयारी करो, दो साल अपने ज़िंदगी को दो, सूर्य को जल देते हुए दो, बृहस्पति की आराधना करते हुए दो, देखना आने वाले दो साल में ही आपकी नौकरी हो जाएगी। लेकिन यहाँ पर से आपको मेहनत जरूर करना है, क्योंकि बिना मेहनत के आपको ज़िंदगी पर किसी भी प्रकार की कामयाबी नहीं मिलती है। तो मेहनत करने की बहुत ज़्यादा आवश्यकता है, तो मेहनत जरूर करें आप।
समझ पा रहे हैं ना? चलिए जी, तो नौकरी के बहुत ही अच्छे चांसेस हैं और अभी आपकी चल रही है बत्तीस साल की आयु। अब मैंने ऐसा बोला कि देखो अभी तुरंत समझा देता हूं मैं, वेट करिए। देखिए आपकी जो जीवन रेखा है, यहां पर से आपके जिंदगी का डिटेल्स को समझाया जाएगा। सबसे पहला चीज, आपकी बचपन से ही प्रगति के योग बने थे। इस आधार पे व्यक्ति की प्रगति होती है या फिर इनके भाग्य से इनके घर वाले राइज करते हैं। अभी थोड़ा बचपन से जिंदगी को काउंट कर लूं मैं, बचपन से ठीक ठाक जिंदगी रही है क्योंकि प्रगति के योग हमेशा से ही थे। कुछ नॉमिनल पढ़ाई लिखाई के दबाव भी थे, राहु रेखा भी थे, वो नॉमिनल दबाव होगी, वैसी कोई टेंशन जिंदगी पर नहीं आई होगी। डिग्री पूरा करने के भी बहुत ही अच्छे योग थे। और ये देखो यहाँ पर से भी आपने एजुकेशन जरूर अपना पूरा किया होगा, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। तो ये इनकी बचपन से जिंदगी से, जो कि मुझे मेरे हिसाब से ये अच्छी ही बीती है। नॉर्मल बृहस्पति को लेके हल्की फुल्की पारिवारिक मामले में थोड़ी बहुत परेशानी रही होगी, वो बहुत नॉर्मल है, इस आधार पे बहुत ज़्यादा नहीं है, तो यहाँ से चिंता करने की आपको आवश्यकता भी नहीं है। तो ये तो इनकी बचपन की ज़िंदगी की कुछ महत्वपूर्ण बातें थी। अभी चलते बाईस बाईस साल से इनकी तरक्की के योग थे, कुछ ना कुछ अचीवमेंट हुआ होगा और ये कंटिन्यू चल रही थी। अब चीज़ों को और क्लियर करते हैं। बाईस साल के पहले ज़िंदगी देख लिया आपने, अच्छी थी, बाईस में एक तरक्की थी, ट्वेंटी टू ईयर्स में एग्जैक्टली एक तरक्की थी, फिर ज़िंदगी स्मूथ भी थे। एक ट्वेंटी सिक्स ईयर के राउंड में थी एक तरक्की, फिर एक ट्वेंटी एट में थी, एक थर्टी ये वाली देखो यहाँ पर से ये ये तकरीबन ट्वेंटी हाँ ट्वेंटी फोर मान के ट्वेंटी सिक्स मान लो, ये ट्वेंटी एट ये आप मान सकते हो, ये यहाँ पर आपकी थर्टी, ये थर्टी टू, तो थर्टी टू में कुछ तरक्की कही होगी, लेकिन वहीं पर से एक राहु रेखा भी आपके हाथ पर है। एग्जैक्टली बत्तीसवें साल की आयु में है ये वाली देखो। तो यहाँ पर से क्या होगा ना, प्रगति के योग तो है, लेकिन राहु रेखा जब भी रहती है तो थोड़ा विलंब से मिलती है कामयाबी। तो यहाँ पर से इस चीज़ को मैं देख के बखूबी बता पा रहा हूँ कि चीज़ें थोड़ी विलंब से मिलेगी, थोड़ी परेशान करके मिलेगी। तो यहाँ पर इसलिए मैंने बोला ना कि आप मेहनत करो, एकदम डिमोटिवेट ना हो, एकदम परेशान ना हो। जो मैंने आपको उपाय दिया है वहाँ पर से आप उस चीज़ को करना, सूर्य को जल देना, बृहस्पति की आराधना करना, आपकी नौकरी ज़रूर हो जाएगी। आपको बस अपने ऊपर ट्रस्ट रखना है। इसका मतलब ये होता है कि इंसान को अपने ऊपर ट्रस्ट नहीं रहता, वो चीज़ों को लाइटली लेता है, चीज़ों को छोड़ देता है। लेकिन खुशी की बात है, प्रगति के योग है, तो कहीं ना कहीं आपकी तरक्की दिलाने में ये बहुत ज़्यादा सामर्थ्य हो सकती है। तो ये तो हो गई इनकी बत्तीसवें साल तक की बात। बत्तीस के बाद देखो तैंतीस में प्रगति है, पैंतीस में भी है, ये वाली देख लो, फिर एक छत्तीस में भी है, छत्तीस के बाद ज़िंदगी स्मूथ है। यहाँ पर से देखो बयालीसवें वर्ष में एक नॉर्मल राहु लाइन का कट है, फोर्टी टू फोर्टी थ्री ईयर्स के राउंड, फिर स्मूथ आपकी ज़िंदगी चली है। यहाँ पर से एक नॉर्मल कट है, ये मैं आपके पचासवें साल का देख रहा हूँ। और जीवन रेखा यहाँ से अटैच तो जरूर करिए। फिर से देखो ये देखो स्ट्रांग जीवन रेखा यहाँ से अटैच करिए, आगे भी इनकी जीवन रेखा चल रही है। तो मतलब पचास में साठ के बाद की ज़िंदगी अच्छी है, मंगल रेखा कवर अप की है, आयु दीर्घायु है, इसमें कोई संदेह नहीं है। ये आपकी आ गई बयालीस में साठ की, यहाँ पर से आ गई पचास में, ये अड़तालीस में साठ की, ये तकरीबन आपके पचास में बावन में की। इसके बाद भी ज़िंदगी मस्त खतरनाक है, तो कोई विशेष टेंशन नहीं और आयु को लेकर ज़्यादा टेंशन नहीं होना चाहिए। इसके बाद का मैं इसलिए आपको नहीं बता रहा हूँ क्योंकि कोई राहु रेखा नहीं है, इसके बाद भी आपकी ज़िंदगी अच्छी ही चलनी चाहिए। तो पहली प्राथमिकता आपकी ये कि आपको नौकरी लेना है, तो बस जॉब के लिए आप केयर करो, बहुत ही अच्छे आसार है कि आपकी नौकरी हो सकती है, एकदम कंफर्म है। तो यहाँ पर से आपकी प्रोग्रेस लाइन थी, यहाँ पर से कुछ राहु रेखा थी, तो एकदम बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेना आपको और चीज़ों को लाइटली नहीं लेना और प्रयास करना है बहुत ज़्यादा आपको। आपकी नौकरी होने के बहुत ही अच्छे आसार है। तो ये जीवन रेखा को डिटेल्स रूप में कवर कर दिया गया है। स्ट्रांग जीवन रेखा ये तकरीबन आपकी यहाँ पर से लेके कंफ्यूज नहीं होना, यहाँ पर से आ रही है, देखो ये यहाँ पर से मिली है, तो ये ये जो मिली है ना, ये वाली एज का अगर मैं बात करूँ तकरीबन इनके बासठ तिरसठ वर्ष की आयु है, तो बिल्कुल भी चिंता मत करो आप। यहाँ पर से आयु को लेकर परेशानी नहीं है, बाकी आयु को लेकर कभी परेशान होना भी नहीं चाहिए। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे, कुछ पॉजिटिव नेगेटिविटी थी इनके हथेली पर, जिसको मैंने क्लियर कर दिया वीडियो के माध्यम से। अभी इनके हथेली का मैं जनरल एनालिसिस करूंगा, चीज़ों को स्पष्ट रूप से क्लियर करूंगा। तो वीडियो काफ़ी महत्वपूर्ण है, देखे सीखे समझे। स्क्वायरस पाम है, व्यक्ति मध्यम एज का सफलता को जरूर से पाते हैं और गुलाबी हथेली धन को अट्रैक्ट करती है। गद्देदार अवस्था है तो राजयोग कारक अवस्था इनके हथेली पर पचपन परसेंट के राउंड बनी है। तो जिंदगी बड़ी अच्छी बीतनी है आपकी। फिर देखो थंब, थंब पे एक मोल ये नहीं है, ना ही ये किसी प्रकार का बहुत दुष्प्रभाव वाला योग है, इसमें कोई टेंशन नहीं आते, ये हल्की सी दाग वाग है, मोल ऐसा कभी नहीं रहता, तो यहाँ से लेके चिंता नहीं करना आपको। काफ़ी शानदार आपका थंब है, काफ़ी शानदार व्यक्तित्व का ये परिचय करा रहा है। इच्छा शक्ति प्रबल है, तर्क शक्ति भी बहुत शानदार है, डिज़ायर्स के बहुत ही अच्छे योग बने तो व्यक्ति काफ़ी डिज़ायरेबल होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। बाकी यहाँ पर से देखो यवाकृति सी बन रही है, जब भी आपको सपोर्ट की आवश्यकता पड़ेगी ज़रूर से आपकी ज़िंदगी पर मिल जाएगी। और थंब इतना स्ट्रांग इंसान है, व्यक्तित्व के बहुत शानदार होते हैं, झुकने वाली पर्सनैलिटी आपकी बिल्कुल भी नहीं है। और इस थंब में आपको सरकारी क्षेत्र से धन लाभ ज़रूर होता है। यहाँ पर से देखो समझदारी के लूप भी काफ़ी अच्छी, ऐसी महिलाएं बहुत ज़्यादा समझदार रहती हैं, इसके विषय में मैंने बता दिया, कोई विशेष साइड इफेक्ट की बात है नहीं। और लाइन्स आपकी काफ़ी खड़ी हैं, इसका मतलब होता है व्यक्ति दिल से बहुत ही अच्छे होते हैं, दिल में किसी के प्रति कोई गलत भावना नहीं, हमेशा लोगों का मदद करने के लिए हमेशा ही तत्पर है। ये आपके अच्छाई के नेचर को दर्शाती हैं। फिंगर बृहस्पति छोटी सन की बड़ी तो बहुत हिम्मती, सैटर्न के अटैचमेंट है, तो व्यक्ति बहुत कैलकुलेटिव तरीके से अपनी ज़िंदगी को जीते हैं, जिसको हम कह सकते हैं बड़े नियमित रूप से। अपनी ज़िंदगी को ख़राब करने का ये कोई भी कोई भी काम नहीं करते, ये हमेशा अच्छे करने का प्रयास करते हैं। सारे के फ़र्स्ट फैलेंज आपके बहुत ही अच्छे हैं। इस आधार पर व्यक्ति बहुत महत्वाकांक्षी होते हैं, इनको अपनी ज़िंदगी पर बहुत कुछ करना होता है। बुद्ध फिंगर छोटी सी है आपकी, यहाँ पर से निर्णय लेने में परेशानी और कंसंट्रेशन इशूज भी आती हैं। और दूसरा, कभी कुछ चीज़ याद कर लो ना तो वो कन्फ्यूजन्स बहुत देते हैं। तो बुद्ध फिंगर छोटी हो तो इंसान को कन्फ्यूजन्स होती हैं, इस पर आपको वर्क करना चाहिए, मतलब प्रैक्टिस ज़्यादा होना चाहिए। बुद्ध फिंगर छोटा हो तो साई नेचर होता है, बुद्ध फिंगर छोटा तो अपने ऊपर ट्रस्ट खत्म हो जाता है, बुद्ध फिंगर छोटा तो लापरवाही के नेचर को दर्शाता है। तो इस आधार पर ये सारी चीज़ें आपके ज़िंदगी पर होंगी, तो इसको आपको ठीक करना है, बहुत ही आराम से अपने ऊपर कंट्रोल रखना है। फिंगर लंबी है, खड़ी है तो क्रिएटिविटी अच्छी है, व्यक्ति बहुत क्रिएटिव पर्सन होते हैं, इसमें भी किसी प्रकार का संदेह नहीं है। अभी चलते आगे इधर, तो देखिए अभी प्लैनेट्स को मैं दिखाऊँगा बहुत ही अच्छे तरीके से, चीज़ों को समझना है। देखो बृहस्पति, बृहस्पति है नहीं कि अच्छी, यहाँ पर से हल्की दबाव है, ये बहुत डिस्टेंस में है। तो यहाँ पर से क्या होता है ना, प्रारंभिक समय में बहुत दोस्त मित्र साथ नहीं देते, और दूसरा धोखे के योग को भी इंडिकेट करते हैं, तीसरे पारिवारिक संदर्भ में कुछ नॉमिनल परेशानी को इंडिकेट कर सकती हैं। हालाँकि बृहस्पति आपकी काफ़ी अच्छी तो काफ़ी ब्रॉड माइंडेड है, काफ़ी समझदार महिलाएँ आप किसी भी चीज़ को समझदारी से करना पसंद करती हैं। इसके साइड इफेक्ट प्रारंभिक समय में थे, अब तो इसके साइड इफेक्ट होंगे भी नहीं आपके ज़िंदगी पर। तो यहाँ पर से ज़्यादा टेंशन आपको लेना है नहीं। बृहस्पति अच्छा है तो बहुत ज़्यादा ब्रॉड माइंडेड है आप, इसमें कोई संदेह नहीं है। कार्य क्षेत्र को ये लोग ज़रूर से बढ़ा पाते हैं अपनी ज़िंदगी पर। एक नॉमिनल स्क्वायर सा मुझे फील हो रहा है, इस केस में इंसान के ऑथोरिटी पोस्ट की प्राप्ति ज़रूर से होती है। तो सरकारी क्षेत्र से धन लाभ के अच्छे योग बने हैं, बस आपको हिम्मत से प्रयास करना है। यहाँ से दबाव है तो व्यक्ति बहुत ज़्यादा मेहनती, उसके बाद स्ट्रांग फेट लाइन आपकी बृहस्पति तक गई है। ये देखो कुछ ब्रांचेस के साथ है तो भाग्य का अच्छा साथ है। बाकी जिंदगी के लास्ट भी आपकी बहुत ही अच्छी बीतनी है, इसमें किसी प्रकार का संदेह नहीं है। ईश्वर की तरफ से एक आपको अच्छा खासा आशीर्वाद मिला है आपकी भाग्य रेखा के स्वरूप में। तो ये समझ लिया भाग्य रेखा के विषय में सारे ब्रांचेस आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल हैं। एक सरकारी क्षेत्र से धन लाभ है, बाकी दूसरा और भी एक्सपेक्ट पे काम करेंगी, मतलब सोर्स ऑफ इनकम बनी रहेगी आपकी। फिर देखो यहाँ से एक लाइन ऑफ एजुकेशन, इंसान बहुत समझदार, अपने कार्य को बड़े समझदारी से करना ये लोग पसंद करते हैं। स्ट्रांग सूर्य रेखा आपके हथेली पर मौजूद, तो व्यक्ति के ऊपर सूर्य की कृपा तो है, तो आप बस प्रयास करोगे तो नौकरी के बहुत ही अच्छे आसार हैं। पिता या पति की अच्छी संपत्ति का साथ मिलना, बाकी कुछ लाइंस हैं जो कि आपके टैलेंटेड होने का परिचय कराती हैं। और सूर्य रेखा बड़ी है, इस केस में इंसान मेहनत कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी को ठीक करने के लिए। एक और ब्रांचेस सी बन रही है। छत्तीसवें साल के बाद प्रॉपर्टी के बड़े अच्छे योग थे, ये एक देखो, ये दो देखो, ये सारे प्रॉपर्टी के योग है। यहाँ पर से भी एक सी बन रही है, तो प्रॉपर्टी छत्तीस के बाद होने के बहुत ही अच्छे आसार है। एक से ज़्यादा प्रॉपर्टी का योग है, बस सार्थक रूप से प्रयास करना है और कोशिश करना है अपने आप को शांत रखने का, तो बहुत ही अच्छे मल्टीपल प्रॉपर्टी का योग आपके हथेली पर। अभी माइंड रेखा हार्ट लाइन को कवर कर दूं, पहले सूर्य बुध देखते हैं। सूर्य बहुत ही स्ट्रांग है, बुध अच्छा है, तो बुद्धि विवेक से कार्य करने वाली महिलाएं स्ट्रांग लाइंस हैं। इंसान बहुत इंटेलिजेंट होते हैं, इतने इंटेलिजेंट होते हैं कि अपने ज़िंदगी को ठीक करने के लिए इनफ कैपेबल हैं आप, तो बहुत ज़्यादा समझदार हैं आप, बुद्धि विवेक से कार्य करने वाले भी महिला हैं आप।
उसके बाद देखो हार्ट लाइन, हार्ट लाइन काफ़ी अच्छी है लेकिन थोड़ी इमोशनल नेचर को दर्शाती है। ऐसे व्यक्ति बहुत ज़्यादा इमोशनल होते हैं, इमोशंस में बह के कुछ ऐसे निर्णय लेते हैं जो इनके लिए तकलीफदेह साबित होते हैं। बाकी हार्ट लाइन की डिस्टेंस बहुत ही अच्छी है और जीवन रेखा तो बड़ी अद्भुत है इनकी। तो बैलेंसिंग डिस्टेंस अच्छा होने से इंसान दिल से बहुत समझदार होता है, दिल दिमाग से बहुत तंदुरुस्त होता है, लेकिन अपने ऊपर सिर्फ विश्वास होगा इनको, क्योंकि इंडिपेंडेंट नेचर है। ये लोग किस पर विश्वास करेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। इन लोगों को खुद अपने ऊपर ट्रस्ट होता है, तो थोड़ा दूसरे पर भी ट्रस्ट कर लीजिए, इसमें कोई घाटा नहीं है। बाकी देखो कुछ ट्रायंगल्स बने हुए, ये आपकी नेगेटिविटी को दूर करती है, जो हार्ट लाइन और माइंड रेखा से नेगेटिविटी मुझे बता रही थी। हल्की इमोशंस, हल्की परेशानी, हल्की सोच में दिक्कतें, इन सारे हैबिट को ये इंडिकेशंस आपके ज़रूर से दूर कर देंगी। तो तीन चीज़ें आपने समझ लिया। बाकी स्ट्रांग आपकी दोनों ही मार्श, मतलब इतना बढ़िया मार्श है ना आपके, क्या ही बोलूँ मैं। इंसान बहुत एनर्जेटिक है, जल्दी हारने वाले तो पर्सन ही नहीं है आप। तो आपको तो मैं एक सजेशन भी दूंगा कि आपको हारना जल्दी है भी नहीं, आपको प्रयास जान लगा के करना है। आने वाले दो साल में बहुत ही अच्छी उम्मीद बन रही है कि आपका नौकरी हो, जैसा मैंने आपको जीवन रेखा से दिखाया। तो बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना, बिल्कुल भी परेशान नहीं होना, बस अपने ज़िंदगी को ठीक करने के लिए एक सार्थक प्रयास करना है, एक डेडिकेशन से। ज़बरदस्त मंगल है, बहुत हिम्मती हैं आप। स्ट्रांग आपकी चंद्रमा, इंसान की ज़िंदगी पर पैसे की फ्लो बनी रहती है और कुछ लाइंस हैं चंद्रमा पर। ये लाइंस क्या दर्शाती है, आपकी यात्राओं को तरफ परिचय कराती है। यहाँ से भी कुछ नॉमिनल यात्रा के योग बन रहे हैं। फिलहाल तो अभी इसमें ताकत नहीं है, तो अभी यात्रा कराएगी या नहीं कराएगी ये असमंजस में है। जब ताकत नहीं रहती तो यात्राएं तो बहुत ज़्यादा नहीं कराती, इसलिए मैंने ये बात कहा आपसे। तो आगे के लिए बिल्कुल भी चिंता मत करिए, आगे यात्रा के योग हैं, हो सकते हैं कि कुछ बड़े बड़े यात्रा आपकी ज़िंदगी पर हो। तो ये तो चंद्रमा, पैसे की फ्लो अच्छी बनी रहती है आपकी ज़िंदगी पर। और स्ट्रांग फिश केतु पर्वत पर आकस्मिक दल्ला आपको दर्शाता है, एक लाइंस भी आपकी बढ़ के चल रही है। तो इस आधार पर अगर मैं ठीक से देखूँ ना तो ये यहाँ से हल्का सा बना है और यहाँ पर से एक लाइन्स है, यहाँ पर से भी आगे बढ़ रही है। इस केस में आकस्मिक दल्ला आपको दर्शाता है। बाकी ये कुछ यात्रा के योग है जो जिंदगी के लास्ट पीरियड में यात्रा, ये चंद्र को सपोर्ट करने वाली कुछ लाइन्स है। ये चीज़ आपने समझ ली। अभी चलते हैं बुद्ध रेखा की तरफ। तो एक बुद्ध रेखा बन तो रही है, तो व्यापार कर सकती है जमीन से जुड़ा हुआ। आप जमीन से जुड़ा हुआ व्यापार करना आपके लिए काफ़ी फलदायी रहेगा। और एक रेखा आपकी यहाँ से भी बन के चल रही है, तो एक मनी ट्रायंगल भी बना ली और यहाँ से भी एक बना गई। तो इस केस में व्यक्ति पैसे जमा करने वाले होते हैं, ना कि फालतू खर्च करने वाले, और पैसे ऑब्वियसली आपके पास आते हैं। तो ये तो हो गई इनकी इसके बाद। अब देखो भाग्य रेखा, स्ट्रांग फेट लाइन जिंदगी के प्रारंभिक समय से, तो यहाँ पर से भी फेट लाइन आपकी जीवन रेखा का ही कार्य कर रही है, तो कोई चिंता मत करो। स्ट्रांग भाग्य रेखा आपकी जिंदगी के प्रारंभिक समय से कंटिन्यू बेसिस पे आपके लास्ट तक, तो भाग्य का साथ है। तभी मैं बोल भी रहा हूँ कि जॉब के बहुत ही अच्छे आसार है। यहाँ से भी एक भाग्य रेखा के ब्रांचेस आगे गए, यहाँ से भी एक बने, यहाँ से भी आगे बने, यहाँ से भी चल रहे, तो मतलब तीस साल के बाद एक से ज़्यादा भाग्य रेखा आपके हथेली पर है। इस केस में कामयाबी मिलने के बहुत ही अच्छे आसार हैं, बस प्रयास करना है सार्थक रूप में स्ट्रांग जिंदगी के लास्ट तक। तो भाग्य का टेंशन है नहीं आपको, बस प्रयास कर लेना है। तीस वर्षों के बाद चेंजेस होने के बहुत ही अच्छे आसार है ना कि यहाँ छत्तीस वर्ष तक बनी हुई है।
और ये आपकी बत्तीस साल है, यहाँ से भी एक और ब्रांचेस खुली, यहाँ से भी खुली, यहाँ से भी हल्की खुल रही है। तो मतलब भाग्य रेखा अद्भुत है अद्भुत है, एकदम कंप्लीट, जबरदस्त भाग्य रेखा तली पर मौजूद। जिंदगी के लास्ट तक तो भाग्य के रिगार्डिंग आपको सोचना भी नहीं चाहिए। स्ट्रांग शुक्र है आपका, जबरदस्त। तो व्यक्ति के पति पक्ष से धन लाभ होता है और नॉमिनल स्ट्रेस के लाइन्स के साइड इफेक्ट तो आते भी नहीं। साफ सुथरा शुक्र है, मनी मैनेजमेंट के बहुत ही अच्छे लाइन्स है। तो ऐसे लोग पैसा जरूर कमाते हैं अपनी जिंदगी पर और लग्जरी का सुख इनको लाइफ पर जरूर से मिलता है। ये तो कंफर्म, ये तो लिख के ले लो। जबरदस्त शुक्र है, इंसान की जिंदगी बड़ी मस्त बीतती है। स्ट्रांग लाइंस आपके हथेली पर ये क्या दर्शाती हैं आपके लग्जरी के सुख को, वो तो आपको मिलना ही है। फिर देखिए स्ट्रांग मार्च, मतलब क्या अद्भुत है। एनर्जी लेवल तो आपका ना बड़ा गजब गजब का है। ऐसे व्यक्तियों का एनर्जी लेवल इतना बढ़िया होता है ना कि क्या ही बोलूं मैं, जबरदस्त। फिर देखिए यहाँ पर से भी कुछ लाइंस बने हुए हैं, यहाँ से भी बने हुए हैं और स्ट्रांग जीवन रेखा, मतलब यहाँ पर से ना आपकी आयु दीर्घायु है, ये आपकी हथेली मुझे कंप्लीटली बता रही है। और मंगल अच्छा ओवर पराक्रमी है, कुछ नॉमिनल टेंशन के लाइन है, तो व्यक्ति थोड़ा चिंता स्वभाव के हो सकते हैं, बाकी और कोई दिक्कत नहीं आपके हथेली पर। जबरदस्त आयु, जबरदस्त चीज, सब चीज बढ़िया। हालांकि आयु को लेकर विशेष टिप्पणी तो नहीं की जा सकती, लेकिन फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ, यहाँ से एक ट्रायंगल जरूर बन रहा है, बाकी कुछ लाइंस आपके हथेली पर हैं, सारे प्रॉपर्टी के सुख को दर्शाते हैं, वो तो आपको मिलना है। और स्ट्रांग मल्टीपल प्रॉपर्टी के योग छत्तीस के बाद से सक्रिय हैं, तो यहाँ पर से मल्टीपल प्रॉपर्टी के भी अच्छे खासे आसार आपके हथेली पर है। इस सारे ही केस में आपको प्रॉपर्टी का सुख मिलना है, इसमें कोई संदेह नहीं है। देखो स्ट्रांग लाइंस, ये वाली भी स्ट्रांग, तो यहाँ पर से सुख जरूर मिलता है, इसमें कोई टेंशन मत लीजिए। बाकी अपने ऊपर आप कंट्रोल रखिए, नियंत्रण रखिए, बिना किसी चिंता के। आपकी हथेली बड़ी जानदार है। और बुद्ध रेखा भी डेवलपिंग स्टेज में फिलहाल तो बहुत बननी बाकी है। ये हल्की फुल्की पेट की समस्याओं को ये इंडिकेट कर सकती है, तो विशेष लापरवाही नहीं करनी, अपने ऊपर पूरा ध्यान रखना है, कोई दिक्कतें नहीं आएंगी। अगर आप अपने ऊपर ध्यान नहीं रखेंगे तो दिक्कतें आएंगी, क्योंकि बुद्ध फिंगर में फिलहाल कोई बहुत ज़्यादा स्ट्रेंथ नहीं है। तो ये था इनके हथेली का पूर्णतः विश्लेषण। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया, लाइक कर दे, कमेंट कर दे, शेयर कर दे, सब्सक्राइब कर दे। अगर आप पर्सनली मेरे से हस्तरेखा दिखा के सही जानकारी पाना चाहते हैं, अपने ज़िंदगी पे आने वाले बहुत से पॉजिटिव नेगेटिव बातों को जानना चाहते हैं, तो हमारा watsap number आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जिसको लेके आप बहुत ही आराम से संपर्क कर सकते हैं। पर्सनली मेरे से ही बात होगी। धन्यवाद।